हेलो दोस्तों, स्वागत है कारिस्तान में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Mahindra X U V seven double O की। दोस्तों, हाल ही में काफ़ी सारी बुकिंग्स हुई हैं स्कॉर्पियो एन की, लेकिन इसी कारण जो डिलीवरी डेट है वो काफ़ी डिले हो चुकी है। काफ़ी लोगों की 2024 में भी डिलीवरी होने वाली है। तो इतना वेट ना करके क्या आपके पास एक अच्छा ऑप्शन हो जाता है X U V seven double O, जो कि महिंद्रा की ही गाड़ी रहने वाली है दोस्तों। और ख़ास बात क्या रहेगी, पावर ऑलमोस्ट दोनों गाड़ियों में सेम रहेगी। डायमेंशन की बात करें तो वो भी लगभग सेम है। थोड़ी चौड़ाई में एक्स यू वी कम पड़ जाती है स्कॉर्पियो एन से, लेकिन लंबाई की बात करें तो लगभग ज़्यादा ही लंबाई है। अगर हम टायर साइज़ की बात करें तो 17 इंच के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। और दोस्तों, एक डिसएडवांटेज आपको scorpion में ये मिल जाता है कि scorpion में आपको 20 लाख तक की गाड़ी में भी, वेरिएंट में भी आपको एलॉय व्हील्स नहीं मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। रियर सीट में आप देख सकते हैं कंफर्ट काफ़ी शानदार दिया गया है, सेफ्टी का पूरा ख्याल है। 5 स्टार रेटिंग के साथ ये गाड़ी आती है। पीछे आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं। बाकी पियानो फिनिश के साथ आपको पीछे काला हैंडल मिल जाता है और सॉफ्ट टच आपको यहाँ पर काफ़ी पॉइंट्स मिलने वाले हैं। बाकी हैंडल आप देख सकते हैं, हैंडल काफ़ी स्टाइलिश दिया गया है X U V seven double O में। और जैसे हम एंटर करते हैं तो देख पाते हैं दोस्तों, इसके अंदर आपको पियानो फिनिश का काफ़ी वर्क मिल जाता है, जो कि मिसिंग है scorpion में, और यही इसकी प्रीमियमनेस को बढ़ाता है दोस्तों। डोर पे दोस्तों आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट ORVM की सेटिंग्स मिल जाती हैं, साथ में विंडो के कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि ट्रैक्शन कंट्रोल, हिल स्टॉप जैसे ऑप्शन यहाँ देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले काफ़ी बड़ी मिल जाती है अगर कंपेयर करें scorpion से तो लगभग इसकी सवा दस इंच की डिस्प्ले है, उसकी डिस्प्ले की बात करें तो आठ इंच की रहने वाली है। ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है। बाकी दोस्तों पियानो फिनिश जो दी गई है ये देखिए काफ़ी स्टाइलिश लगती है, ये चीज़ मिसिंग है आपकी scorpion में। ग्लव बॉक्स भी देख सकते हैं, ग्लव बॉक्स काफ़ी बड़ा दिया गया है, काफ़ी ह्यूज है और काफ़ी सारा सामान आप यहाँ पर रख सकते हैं। स्टोरेज एरिया आपको काफ़ी सारा मिल जाता है। बाकी दोस्तों ऊपर की साइड आपको लाइट्स के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, साथ साथ आपको सनरूफ के कंट्रोल्स भी ऊपर की साइड देखने को मिल जाएंगे। सनरूफ जो है देख सकते हैं आप, पैनोरामिक सनरूफ दी गई है जो कि बैक साइड तक पूरा एरिया कवर कर लेती है, जिसकी वजह से जो कैबिन है वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस लगता है दोस्तों। और काफ़ी अच्छा आपको लेग रूम मिल जाता है, अगर आप आगे बैठे हैं या पीछे बैठे दोनों साइड आपको लेग रूम अच्छा मिल जाता है। सॉकेट की बात करें तो यूएसबी पोर्ट्स आपको इसमें देखने को मिलने वाले हैं। स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स भी आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप कैबिन में देख सकते हैं स्पेस भी काफ़ी अच्छा आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों अगर हम कंपेयर करें स्कॉर्पियो एन से तो ज़्यादा फीचर लोडेड गाड़ी आपको X U V seven double O मिल जाती है। साथ ही में इसको 5 स्टार रेटिंग भी मिली हुई है, तो काफ़ी सेफ गाड़ी रहने वाली है दोस्तों। और पावर की बात करें तो लगभग सेम पावर आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाती है। आपको ऊपर छत पे देख सकते हैं रूफ रेल्स के साथ साथ शार्क एंटीना भी आपको देखने को मिल जाता है। बैक में आपको वाइपर मिल जाता है, नीचे की साइड आपको पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। और अगर हम बात करें बूट स्पेस की तो बूट स्पेस काफ़ी अच्छा मिल जाता है आपको X U V seven double O में, क्योंकि X U V seven double O five seater गाड़ी है और scorpion उसमें दोनों वेरिएंट मिल जाते हैं। 5 सीटर लेना चाहे 5 सीटर ले सकते हैं, 7 सीटर भी आपको मिल जाती है।
तो दोस्तों आप क्या कहना चाहोगे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ कि एक्स ज़्यादा बेटर है या फिर स्कॉर्पियो एन ज़्यादा बेटर है।